Hey guys, welcome back to my channel. Guys, आज इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं designer one shoulder one strap baby frock for five to six year baby girl, जिसके लिए यहाँ पे मैंने प्लेन फैब्रिक लिया हुआ है जो है two and half metre. So guys, let's get started. देखिए, सबसे पहले फैब्रिक को हमने इस तरह से फोर फोल्ड किया हुआ है। सबसे पहले हम टॉप का पार्ट कट करेंगे। तो यहाँ से शोल्डर का पार्ट मैं लूँगी five and half inches, arm hole भी मैं लूँगी यहाँ पे फाइव एंड हाफ इंचेस। दोनों पॉइंट्स को हम ज्वाइन करते हुए लाइन ड्रॉ करेंगे। अब देखिए, यहाँ पे लेना होगा हमें चेस्ट का पार्ट, तो वो मैं लूँगी यहाँ पे एट इंचेस। यहाँ पे चेस्ट का जो भी मेजरमेंट हो उसे डिवाइड बाई फोर कर लेना है, प्लस उसमें हम वन इंच ऐड करेंगे सीविंग अलाउंस के लिए। तो ये हो गया हमारा चेस्ट पार्ट। ऊपर से टॉप पार्ट की लेंथ मैंने ली है यहाँ पे थर्टीन इंचेस और यहाँ पे आएगी हमारी कमर की चौड़ाई, वो मैं लूँगी यहाँ पे सेवन एंड हाफ इंचेस। उसके बाद हमें दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे हमें राउंड शेप देते हुए आर्म होल को ड्रॉ कर लेना है। तो मैंने इस तरह से आर्म होल को ड्रॉ कर लिया है। नेक की चौड़ाई मैं लूँगी यहाँ पे थ्री इंचेस और लेंथ मैं लूँगी यहाँ पे टू एंड हाफ इंचेस। उसके बाद राउंड में शेप ड्रॉ कर लेंगे हम। तो इस तरह से हमने नेक को ड्रॉ कर लिया है। इस पार्ट को हमें कट कर लेना है। तो ये हमने टॉप का पार्ट कट कर लिया है, इसे हम ओपन करेंगे। तो इस तरह के दो पार्ट है हमारे पास फ्रंट और बैक के लिए। अब देखिए, यहाँ पे हमें एक शोल्डर को यहाँ से कट करना है। तो ये जो हमारा आर्म होल है, यहाँ से हम इस लाइन को एक्सटेंड करेंगे राउंड शेप देते हुए, और ये जो हमारी नेक लाइन है यहाँ तक हम इसे राउंड शेप को एक्सटेंड कर लेना है। और ये जो हमारा एक शोल्डर है उसे हम इस तरह से कट करके निकाल देंगे। तो देखिए, यहाँ पे हमने इस तरह से कट कर लिया है। तो ये हो गया हमारा वन शोल्डर फ्रंट का टॉप पार्ट। अब देखिए, बॉटम के लिए हमने दो रेक्टेंगल पीस कट कर लिए हैं, जिसकी लेंथ मैंने ली है यहाँ पे ट्वेंटी वन इंचेस और इसकी चौड़ाई मैंने ली है अप्रॉक्स फोर्टी फोर इंचेस। तो इस तरह के हमारे पास दो पीस है बॉटम के लिए। तो ये जो पूरा पार्ट है उसमें हम बाद में बॉक्स प्लीट बनाएंगे। उसके बाद फैब्रिक को हमने फिर से फोर फोल्ड किया हुआ है। अब यहाँ से हमें फाइव इंचेस पे एक मार्क करना है।
और यहाँ से लेंथ हमें लेनी है एट इंचेस और इस तरफ से भी हमें लेंथ लेनी है एट इंचेस, तो एट पे हमें मार्क कर लेना है। उसके बाद इन दोनों मार्क को हमें मिलाते हुए राउंड में शेप ड्रॉ कर लेना है। तो हमने इस तरह शेप को ड्रॉ कर लिया है। अब यहाँ से भी हमें लेंथ, जो हमारा सेंटर पार्ट है, यहाँ पे भी लेंथ एट इंचेस पे मार्क कर लेना है। उसके बाद राउंड में हमें शेप ड्रॉ कर लेना है। तो इस तरह से हमने ड्रॉ कर लिया है। इस पार्ट को हमें कट कर लेना है। तो इस तरह से हमने कट कर लिया है। तो इस तरह का सर्कल हमारे पास आएगा जिसकी मदद से हम पैटर्न करेंगे। इसे हम ओपन करेंगे तो इस तरह का हमारे पास राउंड शेप में। अब बढ़ते हैं स्टिचिंग की ओर। तो सबसे पहले ये हमारा राइट पार्ट है जिसके ऊपर जो हमारा बैक का पार्ट था उसे हमें उल्टा रखना है और यहाँ पे हम दोनों शोल्डर्स को अच्छे से मिलाएंगे और यहाँ पे करेंगे हम शोल्डर फिटिंग। तो ये हमने शोल्डर फिटिंग कर लिया है। अब हमें आर्म होल को तैयार करना होगा। तो ये हमारा राइट पार्ट है जिसके ऊपर हमने इस तरह की बाया स्ट्रिप कट की है। इसे हम इसके ऊपर उल्टा रख लेंगे और यहाँ पे आपको सिलाई कर लेना है। तो यहाँ पे हमने सिलाई लगा दी है। अब यहाँ पे हम हल्के हल्के कट लगाएंगे, तो ध्यान रखिए कि आपकी सिलाई ना कटे। कट करने के बाद हमें ये जो हमारी स्ट्रिप है उसे बैक साइड पे इस तरह से डबल फोल्ड करके हमें सिलाई कर लेना है। तो डबल फोल्ड करते जाइए और सिलाई कर लीजिए। तो यहाँ पे हमने इस तरह से बैक साइड पे डबल फोल्ड कर लिया है। तो ये हमारा आर्म होल बिल्कुल रेडी है। अब यहाँ पे हमें जो हमने सर्कल कट किया था उसकी मदद से यहाँ पे हम पैटर्न करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ से हम इसे कट करेंगे और इसे हमें ओपन कर लेना है। तो एक तरफ से हम इसे कट करेंगे। कट करने के बाद हमें इसकी बॉर्डर फोल्ड करनी होगी। तो इसे सिंपली बैक साइड पर डबल फोल्ड करके हमें सिलाई कर लेना है। आप चाहे तो यहाँ पे पिको भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने बॉर्डर को इस तरह से फोल्ड कर लिया है। अभी जो हमारा टॉप का पार्ट है इसे हमें रॉन्ग साइड पर प्लेस करना है। तो मैंने इस तरह से इसे रॉन्ग साइड पर प्लेस कर लिया है। इसके ऊपर जो हमारा ये रफल का पार्ट है उसे भी हमें रॉन्ग साइड पे रखना है, यानी कि दोनों रॉन्ग साइड को हम मिलाएंगे और दोनों को आपको अच्छे से मिलाते जाना है और सिलाई करते जाना है। तो ये जो हमारा पूरा यू शेप है उसमें हमें सिलाई कर लेना है। उसके बाद हम इसे राइट साइड पे टर्न करेंगे। तो ये हमने सिलाई कर लिया है। सिलाई लगाने के बाद हम यहाँ पे हल्के हल्के कट लगाएंगे।
और कट लगाने के बाद ये जो हमारा रफल का पार्ट है, उसे हमें राइट साइड पे टर्न कर लेना है। तो मैंने इस तरह से इसे टर्न कर लिया है। तो ये हमारा टॉप का पार्ट बिल्कुल रेडी है। अब हम बॉटम को तैयार करेंगे। तो ये हमारा बॉटम का पार्ट है जिसमें हमें बॉक्स फिट बनानी है। तो सबसे पहले इसके लिए हमें मार्किंग करनी होगी। तो यहाँ से हमें टू इंचेस पे मार्क करना है और इसी तरह से हमें टू टू इंचेस पे पूरी लेंथ में मार्क कर लेना है। यहाँ पे हमें टू इंचेस का बॉक्स फिट तैयार करना है, इसलिए हम टू टू इंचेस पे इस तरह से पूरी लेंथ में मार्क कर लेंगे। तो इस तरह से आपको पूरी लेंथ में टू टू इंचेस पे मार्क कर लेना है। इसी तरह से आपको बैक का पार्ट भी तैयार करना होगा। तो यहाँ पे हमने इस तरह से मार्किंग कर ली है। अब हमें बॉक्स फिट तैयार करनी है। तो सबसे पहले जो हमारा सेकेंड मार्क है, उसे हमें फ़र्स्ट मार्क से मिलाना है और उसके बाद यहाँ पे हम पिन कर लेंगे। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, उसे हमें नेक्स्ट पॉइंट से मिलाना है इस तरह से। तो यहाँ पे हम दो इन्वर्टेड बॉक्स प्लीट लेंगे, इन्वर्टेड प्लीट्स लेंगे। तो यहाँ पे हमारी एक बॉक्स प्लीट तैयार हो जाएगी इस तरह से। अब इसी तरह से ये जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, इसे हमें इस तरफ मिलाना है और यहाँ पे भी हम पिन कर लेंगे। और उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है, इसे हमें नेक्स्ट पॉइंट से मिलाना है। तो इसी डायरेक्शन में हमें सभी पॉइंट्स को मिलाते जाना है, तो हमारी पूरी लेंथ में बॉक्स प्लीट तैयार हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पे इस तरह से बॉक्स प्लीट को ले लिया है। यहाँ पे आपको सिलाई करके इसे सिक्योर कर लेना है। इसी तरह से हम बैक का पार्ट भी तैयार करेंगे। तो यहाँ पे हमने सिलाई लगा दी है। इसी तरह से हमने जो बैक का पार्ट भी तैयार कर लिया है। अब हमें टॉप और बॉटम को ज्वाइन करना होगा।
तो यह है हमारा टॉप का पार्ट। उसकी चौड़ाई हमें उतनी रखनी है जितना हमारा टॉप का पार्ट है। उसके बाद इसके ऊपर हमें टॉप का पार्ट उल्टा रखना है और यहाँ पे आपको सिलाई करके टॉप और बॉटम को ज्वाइन करना है। इसी तरह से बैक पार्ट को यहाँ पे हम उल्टा रख के टॉप और बॉटम को ज्वाइन कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने टॉप और बॉटम को ज्वाइन कर लिया है। इसी तरह से हमने बैक साइड को भी ज्वाइन कर लिया है। अब हम इसे रॉन्ग साइड पे टर्न करेंगे फिटिंग के लिए। तो ये हमने रॉन्ग साइड पे टर्न कर लिया है। जो हमारा रफल का पार्ट है उसे हम अंदर कर लेंगे। उसके बाद हमें दोनों पार्ट्स को अच्छे से मिलाना है और यहाँ पे हम वन इंच के डिफरेंस पे सिलाई करके इसकी फिटिंग कर लेंगे और इसी तरह से इस तरफ भी आपको वन इंच के डिफरेंस पे सिलाई करके इसकी फिटिंग कर लेना है। तो हमने इस तरह से फिटिंग करके इसे राइट साइड पे टर्न कर लिया है। यहाँ पे हमें स्ट्रिप लगानी है तो यहाँ पे हम मार्क कर लेंगे। तो इस तरह का हमने स्ट्रिप तैयार किया हुआ है इसी फैब्रिक से, जिसे हम यहाँ पे नीचे की तरफ रख के ऊपर से आपको कवर सिलाई लगा के इसे फिटिंग कर लेना है। और जो हमारा दूसरा एंड है उसे हम बैक साइड पे इसी तरह से जहाँ पे हमने मार्किंग की है वहाँ पे आपको इसे सिलाई करके सिक्योर कर लेना है। तो यहाँ पे हमारी स्ट्रिप फिक्स हो जाएगी। उसके बाद हमें नीचे की बॉर्डर फोल्ड करनी होगी। तो इसे भी हम सिंपली बैक साइड पे डबल फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे। तो इस तरह से डबल फोल्ड करते जाना है और सिलाई करते जाना है। तो यहाँ पे हमने स्ट्रिप को फिक्स कर लिया है और इस तरह के मैंने तीन फ्लावर बनाए हैं रिबन से। इसे कैसे बनाते हैं इसका लिंक मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तो वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको इसे थ्रेड और नीडल से फिक्स कर लेना है। तो यहाँ पे हमने बॉर्डर भी फोल्ड कर ली है और मैंने यहाँ पे जो हमने फ्लावर बनाए थे उसे भी यहाँ पे फिक्स कर लिया है। और इसी के साथ ही हमारा designer one shoulder baby frock बिल्कुल तैयार है। गाइस, तैयार हमारा डिज़ाइनर बेबी फ्रॉक। अगर आपको हमारी डिज़ाइन अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और गाइस अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ उस बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारे आने वाली कोई वीडियोस को मिस ना करें। Thanks for watching, bye bye.